Hello student, स्वागत है आपका हमारे क्विक स्टडी चैनल पर, जिसमें मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ Rajasthan pashu prichar भर्ती 2024 का Part B, जिसमें हम बात करने वाले हैं Rajasthan पशु परिचर के महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में। जो हमारी ये सीरीज चल रही है वह ये टॉपिक वाइज सीरीज चल रही है और आज का जो हमारा टॉपिक है वह पशु उत्पाद है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इस चैनल पर टॉप क्वेश्चन सीरीज के साथ साथ आपको थ्योरी क्लासेज भी मिलती हैं, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी काफ़ी शानदार तरीके से कर पाएँ। तो स्टूडेंट, आप इस वीडियो को उन फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिए जो Rajasthan पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं। साथ ही साथ आप उनको वीडियो शेयर करेंगे तो वो भी आपके साथ साथ क्विक स्टडी चैनल से अपनी तैयारी काफ़ी शानदार तरीके से कर पाएंगे। तो स्टूडेंट, शुरू करते हैं आज की क्लास, जिसमें आज का जो हमारा टॉपिक है वह है पशुपालन विज्ञान से पशु उत्पाद। आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पता है तो आप कमेंट में उनका जवाब दे सकते हैं। आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वह है, मुर्गी के अंडे में कवच होता है। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए कुल अंडे के भार का आठ से ग्यारह प्रतिशत, ऑप्शन बी कुल अंडे के भार का ग्यारह से चौदह प्रतिशत, ऑप्शन सी है कुल अंडे के भार का पंद्रह से अट्ठारह प्रतिशत, ऑप्शन डी है कुल अंडे के भार का बाईस से पच्चीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में सही आंसर है ऑप्शन ए कुल अंडे के भार का आठ से ग्यारह प्रतिशत मुर्गी के अंडे का कवच होता है। साथ ही साथ जो मुर्गी के अंडे में एल्ब्यूमिन या सफ़ेद भाग होता है वह अंडे के भार का साठ प्रतिशत होता है, और जो साल या पीला रंग के अंडे पीला रंग होता है वह मुर्गी के अंडे का भार का तीस प्रतिशत होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। पोषण के अनुसार अंडा एक अच्छा स्रोत है। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए प्रोटीन का, ऑप्शन बी आयरन और फास्फोरस का, ऑप्शन सी असंतृप्त वसीय अम्लों का, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर टू में सही आंसर है ऑप्शन डी, पोषण के अनुसार अंडा प्रोटीन का, आयरन और फास्फोरस का, असंतृप्त वसीय अम्लों का अच्छा स्रोत माना जाता है। साथ ही साथ अंडे के अंदर जो चीज़ें पाई जाती है उनमें है कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट के साथ में विटामिन ए, विटामिन ई और विटामिन बी बारह होता है। ये अंडे के अंदर उच्च मात्रा में पाया जाता है, लेकिन मैं आपको बता दूं जो विटामिन सी है यह अंडे में बिल्कुल नहीं पाया जाता है। और साथ ही साथ जो सादा अंडा होता है उसमें कोई भी विटामिन सॉरी उसके अंदर विटामिन सी नहीं पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, मछली उत्पादन अधिकतम होता है। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल में, ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन सी केरल में, ऑप्शन डी तमिलनाडु में।
क्वेश्चन नंबर थ्री में सही आंसर है ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल के अंदर मछली उत्पादन अधिकतम होता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, पश्चिम बंगाल के बाद में जो द्वितीय मछली उत्पादन में राज्य है वह है आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन है question number three four sorry four, सफ़ेद क्रांति किससे संबंधित है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए कपास, ऑप्शन बी दूध, ऑप्शन सी चावल, ऑप्शन डी भेड़। क्वेश्चन नंबर फोर में सही आंसर है ऑप्शन बी, जो सफ़ेद क्रांति है वह दूध से संबंधित है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इसकी जो गति बढ़ाने के लिए ऑपरेशन फ्लड शुरू किया गया है, जो विश्व में सबसे बड़ा एकीकृत डेयरी विकास कार्यक्रम था। साथ ही साथ जो इनके जनक थे वह आपको मैं बता दूं वह वर्गीज कुरियन थे, जिन्होंने सफ़ेद क्रांति की शुरुआत की थी और ऑपरेशन फ्लड को शुरू किया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, पनीर में नमी की मात्रा कितने से कम नहीं होनी चाहिए? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए सत्तर प्रतिशत, ऑप्शन बी पैंसठ प्रतिशत, ऑप्शन सी साठ प्रतिशत, ऑप्शन डी पचपन प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर फाइव में सही आंसर है ऑप्शन ए सत्तर प्रतिशत से कम पनीर के अंदर नमी की मात्रा नहीं होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भेड़ व बकरी के दूध में कानूनी मानकानुसार एस एन एफ की मात्रा कितनी होनी चाहिए? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए आठ प्रतिशत, ऑप्शन बी आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत, ऑप्शन सी नौ प्रतिशत, ऑप्शन डी नौ पॉइंट पाँच प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर सिक्स में सही आंसर है ऑप्शन सी नौ प्रतिशत। जो भेड़ व बकरी के दूध में कानूनी मानकानुसार एस एन एफ की मात्रा है वह नौ प्रतिशत होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, दूध वसा का निर्दिष्ट भार या विशिष्ट गुरुत्वीय मान कितना होता है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए जीरो पॉइंट पचासी, ऑप्शन बी जीरो पॉइंट तिरानवे, ऑप्शन सी एक पॉइंट जीरो तीन, ऑप्शन डी एक पॉइंट जीरो पाँच। क्वेश्चन नंबर सेवन में सही आंसर है ऑप्शन सी एक पॉइंट जीरो तीन, जो कि दूध वसा का निर्दिष्ट भार या विशिष्ट गुरुत्वीय मान होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, मांस एक अच्छा स्रोत है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए प्रोटीन का, ऑप्शन बी लोहे का, option C vitamin B complex का, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर एट में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो मांस होता है वह प्रोटीन, लोहे का और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का अच्छा स्रोत होता है। साथ ही साथ इसके अंदर जो मांस के अंदर वसा, खनिज लवण और फास्फोरस, तांबा आदि भी पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, विश्व का सबसे बड़ा एकीकृत डेयरी विकास कार्यक्रम था। तो हमारे ऑप्शन है option A operation lotus, option B operation milk, option C operation grain, option D है operation flood. Question number nine में सही आंसर है ऑप्शन डी ऑपरेशन फ्लड, जो कि विश्व का सबसे बड़ा एकीकृत डेयरी विकास कार्यक्रम था और इसकी जो शुरुआत की थी वह की थी वर्गीज कुरियन ने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, किसको दूध शर्करा भी कहा जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A maltose, option B sucrose, option C galactose, option D lactose. Question number ten में सही आंसर है ऑप्शन डी लैक्टोज। लैक्टोज को दूध शर्करा भी कहा जाता है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं जो लैक्टोज होता है ये डिसेकेराइड शर्करा के रूप में होता है, जो ग्लैक्टोज और गैलेक्टोज और ग्लूकोज से मिलकर बना होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, गर्बर विधि से वसा प्रतिशत ज्ञात करने के लिए दूध में कितनी मात्रा प्रयुक्त की जाती है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए दस एम एल, ऑप्शन बी दस पॉइंट पच्चीस एम एल, ऑप्शन सी दस पॉइंट पिचहत्तर एम एल, ऑप्शन डी है ग्यारह M L. Question number eleven में सही आंसर है ऑप्शन सी दस पॉइंट पिचहत्तर एम एल, जो कि गर्बर विधि में वसा प्रतिशत ज्ञात करने के लिए दूध की जो प्रयुक्त मात्रा है वह प्रयुक्त दस पॉइंट पिचहत्तर प्रयुक्त की जाती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इसकी जो प्रोसेस होती है वह होती है गर्भन नली में, जिसे हम ब्यूटारोमीटर भी कहते हैं, में एक निश्चित मात्रा में पहले दूध लिया जाता है। जो मात्रा होती है वह दस पॉइंट पिचहत्तर एम एल होती है। उसके प्रोटीन को गंधक के तेजाब से विघटित कर दिया जाता है। उसके पश्चात उसमें एमाइल अल्कोहल डालकर दूध व मिश्रण का पृष्ठ तनाव क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। और ब्यूटायरोमीटर को मिश्रण सहित सेंट्रीफ्यूज में लगभग ग्यारह सौ चक्कर प्रति मिनट की दर से पाँच मिनट तक घुमाते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, दूध में किस तत्व की कमी पाई जाती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए लोहा, option B magnesium, option C calcium, option D है फास्फोरस। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में सही आंसर है ऑप्शन ए दूध के अंदर लोहा तत्वों की कमी पाई जाती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं दूध के अंदर जो कैल्शियम होता है ये सड़सठ प्रतिशत होता है और जो मैग्नीशियम होता है यह पैंतीस प्रतिशत होता है और जो फास्फेट की मात्रा होती है वह चौवालीस प्रतिशत होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न में से कौन सा क्षारीय शोधक का उदाहरण है? तो हमारे ऑप्शन है option A caustic soda, option B gluconic acid, option C tetraphosphate, option D sulphonic alcohol. Question number thirteen में सही आंसर है ऑप्शन ए कास्टिक सोडा, जो कि क्षारीय शोधक का उदाहरण है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, दूधशाला में बर्तन धोने के लिए अधिकतर क्षारीय शोधक प्रयुक्त किए जाते हैं और इसका जो उदाहरण है वह कास्टिक सोडा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गाय की दुग्ध शिराओं में होता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए दूध, ऑप्शन बी पानी, ऑप्शन सी रक्त, ऑप्शन डी है दूध और रक्त। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन सी रक्त। जो गाय की दुग्ध शिराएं होती है उनके अंदर रक्त होता है। साथ ही साथ ये जो रक्त हृदय से निकलकर उदर महाधमनी द्वारा गाय के पिछले हिस्से की ओर प्रभावित होता है, सॉरी प्रवाह प्रवाहित होता है। साथ ही साथ दो प्रमुख जो धमनियां हैं तन के प्रत्येक आधे हिस्से में रक्त को थन तक ले जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बछड़े के आहार स्वरूप खीस का सबसे प्रमुख कार्य है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए दांतों का सही विकास, ऑप्शन बी आंखों को रोशनी प्रदान करना, ऑप्शन सी रोग प्रतिरोधकता को सतत बनाना, ऑप्शन डी है शरीर के भार को संतुलित करना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में सही आंसर है ऑप्शन सी रोग प्रतिरोधकता को सतत बनाना, जो कि बछड़े के आहार स्वरूप खीस का सबसे प्रमुख कार्य है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सर्वप्रथम नवजात बछड़े को पिलाना चाहिए। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए दूध, ऑप्शन बी पानी, option C glucose, option D है खीस। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में सही आंसर है ऑप्शन डी खीस। सर्वप्रथम नवजात शिशु को खीस पिलाना चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो खीस का निर्माण है वह माँ के द्वारा बछड़े के जन्म से तीन से लेकर सात दिन के बाद तक ही होता है और ये बछड़े में पोषक तत्वों की मात्रा उपलब्ध करवाता है। जब बछड़े को खीस पिलाया जाता है तो उसके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, क्योंकि जो खीस होता है उसके अंदर सर्वाधिक पौष्टिकता वाले तत्व पाए जाते हैं और अन्य दूध की अपेक्षा यह ज़्यादा प्रति रोग प्रतिरोधक क्षमता वाला दूध होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, निम्न में से दुग्ध प्रोटीन है। हमारे ऑप्शन है option A albumin, option B glutein, option C casein, option D hordein. Question number seventeen में सही आंसर है ऑप्शन सी कैसीन, जो कि दूध प्रोटीन के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, जर्सी गाय के दूध में वसा व प्रोटीन प्रतिशत क्रम से होता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए तीन पॉइंट पाँच वसा और पाँच पॉइंट पाँच प्रोटीन, ऑप्शन बी पाँच पॉइंट पाँच वसा तीन पॉइंट नौ प्रोटीन, ऑप्शन सी चार पॉइंट पाँच वसा, तीन पॉइंट आठ प्रोटीन, ऑप्शन डी सात पॉइंट चार वसा और तीन पॉइंट एक प्रोटीन। क्वेश्चन नंबर एटीन में सही आंसर है ऑप्शन बी पाँच पॉइंट पाँच वसा होती है जर्सी गाय के अंदर और तीन पॉइंट नौ प्रोटीन की मात्रा होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, दुग्ध की गुणवत्ता का निर्णय करने में किसका अनुमान लगाने के लिए लैक्टोमीटर का प्रयोग किया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए क्षारीयता, ऑप्शन बी अम्लीयता, ऑप्शन सी भस्म, ऑप्शन डी आपेक्षिक घनत्व। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में सही आंसर है ऑप्शन डी आपेक्षिक घनत्व, जो कि दूध की गुणवत्ता का निर्णय करने के लिए जो अनुमान लगाया जाता है उसके अंदर जो लैक्टोमीटर प्रयोग किया जाता है वह अपेक्षित घनत्व के रूप में अनुमान लगाया जाता है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, ये जो लैक्टोमीटर होता है ये दूध के गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत पर कार्य करता है। इससे दूध में पानी की मात्रा का विशेष रूप से पता लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कोलेस्ट्रम में क्या भरपूर मात्रा में होता है? जो कोलेस्ट्रम या केस होती है, जो माँ का प्रसव के बाद में जो पहला दूध होता है उसे कोलेस्ट्रम या केस कहा जाता है। तो देखते हैं हमारे ऑप्शन क्या क्या हैं। ऑप्शन है option A vitamin A, option B vitamin E, option C है विटामिन सी, ऑप्शन डी है vitamin D. Question number twenty में सही आंसर है option A vitamin A. Cholesterol colostrum में प्रचुर मात्रा में जो पाया जाता है वह विटामिन ए पाया जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो विटामिन ए होता है यह जो बच्चे की तंत्रिका तंत्र है उसके विकास में महत्वपूर्ण योगदान कर देता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, दूध से क्रीम को किस विधि द्वारा पृथक किया जाता है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अपकेंद्रीय विधि, ऑप्शन बी रासायनिक विधि, ऑप्शन सी जैविक विधि, ऑप्शन डी पाश्चुरीकरण विधि। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में सही आंसर है ऑप्शन ए अपकेंद्रीय विधि द्वारा दूध से क्रीम को अलग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, दूध के निम्न उत्पादों में से कौन से उत्पाद में वसा की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए दूध का पाउडर, ऑप्शन बी घी, option C cheese, option D है पनीर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में सही आंसर है ऑप्शन बी घी। घी के अंदर जो दूध के सभी उत्पाद है उन सभी से ज़्यादा वसा की मात्रा पाई जाती है। घी के बारे में मैं आपको कुछ और भी चीज़ें बता देता हूँ। घी विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन ई सहित वसा में घुलनशील जो विटामिन होते हैं उनसे भरपूर होता है। ये विटामिन स्वस्थ त्वचा, आंखें और इम्यून सिस्टम को एक्टिव बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। इनमें एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होते हैं जो फ्री रेडिकल डैमेज और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बचाने में हमारी मदद करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए कौन सा उपकरण काम में लिया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A lactometer, option B altimeter, option C lysimeter, option D है conductivity meter. Question number twenty three में सही आंसर है ऑप्शन ए लैक्टोमीटर, जिससे दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जाता है। और जो लैक्टोमीटर है यह जब इस आप दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करते हैं तो इसको जब दूध के गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत पर काम करता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, जर्सी गाय के दूध में औसतन चिकनाई वसा की मात्रा होती है। जो जर्सी गाय होती है उनके अंदर जो औसतन चिकनाई वसा की मात्रा होती है वह कितनी होती है? हमारे ऑप्शंस है ऑप्शन ए तीन प्रतिशत, ऑप्शन बी चार पॉइंट दो प्रतिशत, ऑप्शन सी पाँच प्रतिशत, ऑप्शन डी छः प्रतिशत। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो को उन फ्रेंड्स को जरूर शेयर करिए जो Rajasthan pashu prichar की तैयारी करें, ताकि वो भी अपनी तैयारी क्योंकि स्टडी चैनल के माध्यम से काफ़ी शानदार तरीके से कर पाएँ। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इस चैनल पर आपको टॉप क्वेश्चन सीरीज के साथ साथ में थ्योरी क्लासेज भी मिलती है, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी को और भी शानदार तरीके से कर सकते हैं। साथ ही साथ जो आपके लिए ये टॉप क्वेश्चन सीरीज रखी गई है वह आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखी गई है, जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो स्टूडेंट, आप अपनी तैयारी को काफ़ी सीरियस होकर करें ताकि आपका जो सरकारी नौकरी लगने का सपना है वह काफ़ी जल्दी साकार हो पाए। आप अपनी तैयारी में बिल्कुल भी लापरवाही ना बरतें, क्योंकि अगर आपने अपनी तैयारी में लापरवाही बदली तो आप जो सरकारी नौकरी लगने का सपना देख रहे हैं वो आपसे काफ़ी दूर होता जाएगा। देखते हैं 24 क्वेश्चन में सही आंसर कौन सा होने वाला है। तो 24 क्वेश्चन में सही आंसर है ऑप्शन बी, जो जर्सी गाय के दूध में औसतन चिकनाई, जिसे औसतन चिकनाई का मतलब होता है दूध में वसा की जो मात्रा होती है वह 4.2 होती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो भैंस के अंदर वसा की जो मात्रा होती है वह छः से लेकर के दस प्रतिशत होती है, और जो देसी गाय होती है उसके अंदर जो वसा की मात्रा होती है वह चार से लेकर के पाँच प्रतिशत वसा की मात्रा होती है। और जो होलिस्टन फ्रीजियन है, जो ये गाय है, उसके अंदर तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत, और मैंने आपको बता दिया जर्सी गाय के अंदर जो वसा की मात्रा होती है वह चार पॉइंट दो प्रतिशत होती है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, दूध के बर्तनों की स्वच्छता का मुख्य उद्देश्य है। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए कीटों को मारना, ऑप्शन बी सूक्ष्म जीवों को मारना, ऑप्शन सी नाश जीवों को मारना, नाशक जीवों को मारना, ऑप्शन डी विटामिनों को मारना। क्वेश्चन नंबर 25 में सही आंसर है ऑप्शन सी नाशक जीवों को मारना दूध के बर्तनों की स्वच्छता का हमारा मुख्य उद्देश्य होता है। जो दूध के बर्तन होते हैं उनमें जो नाशक जीव है वह सर्वाधिक मात्रा में उत्पन्न होते हैं, इनको मारना ही जो स्वच्छता का मुख्य उद्देश्य है वह है। जब इनको मार दिया जाता है तो हमारे जो दूध के बर्तन हैं वे स्वच्छ हो जाते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, दूध के बर्तनों की स्वच्छता का विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जो दूध निकालने के लिए कभी भी कीड़े, कभी भी चौड़े मुंह के बर्तनों का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो चौड़े मुंह के बर्तनों में दूध निकालते समय गोबर, बाल आदि आसानी से उसके अंदर गिर जाते हैं। अतः दूध निकालने के लिए हो सके तो गुंबददार मुंह वाली बाल्टी लेनी चाहिए, जिससे निकालने से पूर्व बर्तन या बाल्टी को स्वच्छ पानी से धो ले तथा दूध निकालने के बाद बर्तनों को निर्जमीकृत कर ले, यानी कि उनकी सफाई के लिए जो कुछ विशेष पदार्थ मिलाकर इसके लिए बर्तनों को साफ पानी से धोने के बाद गर्म पानी से धोने का धोया जाना चाहिए, जो कि सोडा डालकर उसको धोया जाना चाहिए। साथ ही साथ उबले हुए पानी से अथवा भाप से धोकर धूप में उल्टा करके रखें। बर्तनों को क्लोरीन जल से भी धोया जा सकता है ताकि दूध के जो बर्तन हैं वे काफ़ी स्वच्छ रहे और जो पशुओं में कीड़े मकोड़े या बीमारी फैलने का खतरा सबसे कम हो सके। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, जिस दूध में वसा नहीं होती उसे कहते हैं। तो हमारे ऑप्शन है, option A towed milk, option B skimmed milk, option C है pasteurised milk, option D है standard milk. Question number 26 में सही आंसर है ऑप्शन बी स्किम्ड मिल्क। जिस दूध में वसा नहीं होती है उस दूध को स्किम्ड, स्किम्ड मिल्क कहा जाता है। मैं आपको बता दूं, इस दूध के अंदर वसा पूरी तरह निकाल ली जाती है। साथ ही साथ इसके बारे में एक गलत अवधारणा यह भी है कि इसके अंदर जो पोषक तत्व वो रहते हैं वो वसा निकालने के बाद में बिल्कुल भी नहीं रहते, लेकिन ये एक झूठी बात है, यह एक असत्य कथन है। जबकि दूध के अंदर से फैट बिल्कुल इस स्किम्ड मिल्क में वसा बिल्कुल नहीं होती है, लेकिन जो प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन जैसे न्यूट्रिएंट भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, किस पशु के दूध में इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा होती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भैंस, ऑप्शन बी गाय, ऑप्शन सी ऊँटनी, ऑप्शन डी बकरी। क्वेश्चन नंबर 27 में सही आंसर है ऑप्शन सी ऊँटनी। ऊँटनी के दूध के अंदर जो इंसुलिन की मात्रा होती है वह सर्वाधिक होती है। साथ ही साथ ये अन्य पशु होते हैं उनकी अपेक्षा में काफ़ी ज़्यादा मात्रा इसके अंदर इंसुलिन की पाई जाती है।
हमारा जो अगला क्वेश्चन है वह है 28, टोड दूध में उपस्थित वसा व एस एन एफ की प्रतिशत मात्रा होती है। हमारे ऑप्शंस है ऑप्शन ए तीन पॉइंट जीरो व आठ पॉइंट पाँच, ऑप्शन बी एक पॉइंट पाँच व नौ, ऑप्शन सी है दो पॉइंट पाँच व आठ पॉइंट सात, ऑप्शन डी है चार पॉइंट पाँच व नौ पॉइंट पाँच। क्वेश्चन नंबर 28 में सही आंसर है ऑप्शन ए, जो टोड दूध होता है उसके अंदर वसा की मात्रा तीन पॉइंट जीरो होती है और एस एन एफ की जो प्रतिशत होती है वह आठ पॉइंट पाँच होती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो सिंगल टोड दूध होता है उसके अंदर वसा की मात्रा तीन प्रतिशत होती है और जो एक कप टोड दूध होता है उसके अंदर लगभग 150 कैलोरी ऊर्जा होती है। साथ ही साथ जो डबल टोड दूध होता है, भैंस के दूध को स्किम दूध या पानी के साथ मिलाने से डबल टोड दूध बनता है। इसके अंदर जो वसा सामग्री होती है वह एक पॉइंट पाँच प्रतिशत से कम भी होती है या एक पॉइंट पाँच प्रतिशत होती है, इससे भी कम होती है। और एक डबल कप, एक कप डबल टोड का दूध होता है उसके अंदर एक सौ चौदह कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। साथ ही साथ जो डबल टोड दूध के लिए पाश्चुरीकरण लगभग अनिवार्य रूप से, जो डबल टोड का दूध होता है उसके लिए पाश्चुरीकरण अनिवार्य रूप से किया जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, दूध की प्रोटीन जो बर्तनों की सतह पर चिपक जाती है कहलाती है। तो हमारे ऑप्शन है option A milk stone, option B milk fat, option C milk casein, option D milk iron. Question number 29 में सही आंसर है ऑप्शन ए मिल्क स्टोन। जो दूध की प्रोटीन जो बर्तनों की सतह पर चिपक जाती है उसे मिल्क स्टोन कहा जाता है। साथ ही साथ जो मिल्क स्टोन होता है वह दूध के अवशेषों का एक कठोर जमाव होता है जो अपूर्ण रूप से साफ की गई डेयरी बर्तनों पर जमा होता है और बैक्टीरिया के लिए एक सबस्ट्रेट के रूप में कार्य करने वाला तत्व है कौन सा? मिल्क स्टोन, जो कि दूध के प्रोटीन बर्तनों पर सतह पर चिपक जाती है वही क्या होती है? मिल्क स्टोन होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्न में से किस पशु के दूध में वसा प्रतिशत कम होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए बकरी, ऑप्शन बी गाय, ऑप्शन सी भेड़, ऑप्शन डी है भैंस। क्वेश्चन नंबर थर्टी में सही आंसर है ऑप्शन ए, जो बकरी होती है उसके अंदर वसा प्रतिशत सबसे कम होता है और जो ये वसा प्रतिशत होता है वह होता है तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत। साथ ही साथ जो गाय है उसके अंदर जो एक तो जर्सी गाय होती है उसके अंदर वसा की मात्रा होती है पाँच पॉइंट पाँच, दूसरी जो थार पारकर जो देसी नस्ल की गाय होती है उसके अंदर होती है वसा चार पॉइंट पाँच और जो भैंस है उसके अंदर वसा की मात्रा होती है वह होती है सात पॉइंट चार। और इसी के साथ साथ जो गिर गाय है उसके अंदर जो वसा की मात्रा होती है वह होती है चार पॉइंट सात।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, शोधक का कौन सा गुण दूध कणों को बर्तनों की सतह से दूर करता है? तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए आर्द्रक गुण, ऑप्शन बी है विलो विलोष्टनकारी गुण, ऑप्शन सी है पायसी कारक गुण, ऑप्शन डी है घोलक गुण। क्वेश्चन नंबर 31 में सही आंसर है, क्वेश्चन नंबर 31 का सही आंसर है ऑप्शन बी विलोष्टनकारी गुण, जो कि शोधक का वह गुण होता है जो दूध के कणों और बर्तनों की सतह से दूर कर बर्तनों की सतह से जो दूध के कण है उनको दूर करता है। सारे साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, ये दूध के कणों को बर्तनों की सतह से दूर करने के लिए करके बर्तन साफ हो जाते हैं इससे दूर करने पर। और जो क्षारीय शोधक होता है उसका उदाहरण कास्टिक सोडा होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, गाय का प्रसव उपरांत प्रथम दूध कहलाता है। जब गाय बछड़ा देती है तो उसके बाद में जो पहला दूध निकाला जाता है वह क्या कहलाता है? तो हमारे ऑप्शन है, option A tod milk, option B मक्खन दूध, option C colostrum, option D है पनीर। क्वेश्चन नंबर 32 में सही आंसर है ऑप्शन सी कोलेस्ट्रम। जो गाय का प्रसव उपरांत प्रथम दूध निकाला जाता है उसे कोलेस्ट्रम कहा जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो कोलेस्ट्रम होता है ये सफ़ेद दूध या तरल के रूप में होता है। कोलेस्ट्रम के अंदर जो एंटीबॉडी इम्यूनोग्लोबिन होती है ये सर्वाधिक मात्रा में होती है, जो बछड़े को बैक्टीरिया, वायरस, वायरल जो बीमारियां होती है उन्हें उनसे लड़ने में मदद करती है। साथ ही साथ ये बछड़े के विकास में मदद करती है। और जो कोलेस्ट्रॉम दूध है इसके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता भी सर्वाधिक होती है। साथ ही साथ जो कोलेस्ट्रॉम दूध होता है वह नियमित जो दूध उत्पादित होता है उससे 100 गुना अधिक एंटीबॉडीज इसके अंदर पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, दूध की प्रमुख शर्करा लैक्टोज किससे बनी हुई होती है? जो दूध की प्रमुख शर्करा है वह लैक्टोज किससे बनी हुई होती है? तो हमारे ऑप्शन है, option A glucose plus galactose, option B glucose plus glucose, option C glucose plus fructose, option D fructose plus galactose. Question number 33 में सही आंसर है जो दूध की शर्करा होती है वो लैक्टोज शर्करा वह ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से मिलकर बनी होती है। जिस साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो लैक्टोज होता है वह एक डाइसेकेराइड शर्करा के रूप में होती है, क्योंकि इसमें दो अणु मिलकर इसका निर्माण करते हैं। पहला अणु होता है ग्लूकोज का, दूसरा होता है गैलेक्टोज का। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो लैक्टोज होता है उसे दूध की चीनी भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, दूध का क्वथनांक बिंदु होता है। तो हमारे ऑप्शंस है, ऑप्शन ए 100 डिग्री सेंटीग्रेड, ऑप्शन बी है निन्यानवे पॉइंट पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड, ऑप्शन सी है सौ पॉइंट पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड, ऑप्शन डी एक सौ दस degree centigrade. Question number 34 में सही आंसर है ऑप्शन सी सौ पॉइंट पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि दूध का क्वथनांक बिंदु होता है।
साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, दूध एक मिश्रित तरल के रूप में पाया जाता है जिसमें इमल्सन के रूप में तो होती है वसा तथा कोलाइड अवस्था में प्रोटीन और वास्तविक घोल के रूप में लैक्टोज होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, सामान्य दूध का पीएच मान होता है। तो हमारे ऑप्शंस है ऑप्शन ए सात से कम, ऑप्शन बी सात के बराबर, ऑप्शन सी सात से अधिक, ऑप्शन डी आठ के बराबर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में सही आंसर है ऑप्शन ए सात से कम। जो सामान्य दूध का पीएच होता है वह सात से कम होता है। इसका जो पीएच होता है ये छः पॉइंट पाँच से लेकर के छः पॉइंट सात के बीच के में होता है और यह पीएच जो कि निश्चित अवधि के बाद बदलता रहता है। दूध का अधिक खट्टा होने पर पीएच का मान कम हो जाता है और कम होने जाने के बाद में दूध अम्लीय प्रकृति का हो जाता है। अम्लीय प्रकृति का होने पर दूध खट्टा हो जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, गर्बर टेस्ट का उपयोग किया जाता है। जो गर्बर टेस्ट होता है वह किसके लिए उपयोग होता है? तो हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए दूध में प्रोटीन की प्रतिशत ज्ञात करने के लिए, ऑप्शन बी है दूध में वसा की प्रतिशत ज्ञात करने के लिए, ऑप्शन सी है दूध की अम्लता ज्ञात करने के लिए, ऑप्शन डी है दूध में एस एन एफ प्रतिशत ज्ञात करने के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में सही आंसर है ऑप्शन बी दूध की वसा की प्रतिशत ज्ञात करने के लिए जो गर्बर टेस्ट होता है या गर्बर विधि होती है उसका प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो गर्बर टेस्ट होता है या गर्बर नली होती है जिसे ब्यूटायरोमीटर भी कहते हैं, इसके अंदर एक निश्चित मात्रा में दूध लिया जाता है। तो मैं आपको बता दूं जो ये निश्चित मात्रा होती है वह दस पॉइंट पिचहत्तर एम एल होती है। दस पॉइंट पिचहत्तर एम एल निश्चित मात्रा लेकर उसके अंदर प्रोटीन को गंधक के तेजाब से विघटित कर लिया जाता है या तोड़ दिया जाता है। उसके पश्चात उसके अंदर एमाइल एल्कोहल डालकर दूध व मिश्रण का पृष्ठ तनाव क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। गर्बर विधि से वसा प्रतिशत इस प्रोसेस के अनुसार हम ज्ञात कर लेते हैं, जिसके अंदर जो गर्बर विधि के अंदर फिक्स दूध की जो मात्रा होती है निश्चित रूप से वह दस पॉइंट पिचहत्तर एम एल होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। Student, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इस चैनल पर आपको टॉप क्वेश्चन सीरीज जो टॉपिक वाइज मिल रही है उसी के साथ साथ इसी चैनल पर आपको थ्योरी क्लासेज भी मिलती है, जिससे आप अपनी तैयारी और भी शानदार तरीके से कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को उन फ्रेंड्स को ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए जो Rajasthan pashu prichar की तैयारी करें, ताकि वो भी आपके साथ साथ में अपनी तैयारी क्योंकि स्टडी चैनल के माध्यम से काफ़ी शानदार तरीके से कर सके। हमारा जो अगला क्वेश्चन है वह थर्टी सेवन है, जिसके अंदर है दूधशाला में बर्तन धोने के लिए ज़्यादातर कौन से शोधन काम में लेते हैं? तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए अम्लीय, ऑप्शन बी जटिल फास्फेट, ऑप्शन सी आर्द्रक कारक, ऑप्शन डी क्षारीय शोधक। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में सही आंसर है ऑप्शन डी क्षारीय शोधक, जो कि दूधशाला में बर्तन धोने के लिए ज़्यादातर प्रयोग में लेने वाले क्षारीय शोधक है। और इसका जो मुख्य उदाहरण है वो आपको मैं बता देता हूँ, कास्टिक सोडा, जो कि सर्वाधिक दूधशाला में बर्तन धोने के लिए काम में लिया जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, दूध में अम्लीयता का परीक्षण करते हैं। जो दूध के अंदर अम्लीयता होती होती है उसका परीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए एन ए ओ द्वारा, option B H two S O four द्वारा, ऑप्शन सी के ओ एच द्वारा, ऑप्शन डी लैक्टोमीटर द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में सही आंसर है ऑप्शन ए दूध में अम्लीयता का परीक्षण एन ए ओ एच द्वारा करते हैं। जो दूध के अंदर अम्लीयता होती है उसका मतलब है कि कुल अम्लता, कुल अम्लता का मतलब है जो प्राकृतिक रूप से उत्पन्न और जो विकसित होती है उस और जो अनुमापनीय अम्लता है उन दोनों का जो योग है वह जो दूध के अम्ल अंदर अम्लीयता होती है उसे माना जाता है। और इसका जो निर्धारण दूध की ज्ञात मात्रा को मानक सार के साथ जो फिनोलेप्थिन जैसे संकेतक बिंदु तक अनुमानित करके किया जाता है। और इसके लिए जो परीक्षण के लिए जो प्रयुक्त किया जाता है वह एन ए ओ एच होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, निम्न में से कौन सा जानवर जुगाली वाला नहीं है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी बकरी, ऑप्शन सी सुअर, ऑप्शन डी भेड़। थर्टी नाइन में सही आंसर है ऑप्शन सी सुअर, जो कि जुगाली वाला नहीं है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो जुगाली वाले जानवर होते हैं उनके अंदर जो पेट होता है उसके चार भाग होते हैं और जो जुगाली वाले नहीं होते उनके अंदर तीन भाग होता है। लेकिन जो ऊँट है वह अपवाद स्वरूप है, इसके अंदर पेट के अंदर तीन भाग होते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ जुगाली करने वाले जानवर कौन कौन से हैं, जैसे गाय, बकरा, बकरी या बकरा, भेड़, ऊँट आदि हैं। और जो जुगाली नहीं करने वाले जानवर है वह है सुअर है, कुत्ता है, बिल्ली है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, पोल्ट्री के अंडे में प्रोटीन होता है। तो हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए बारह प्रतिशत, ऑप्शन बी बीस प्रतिशत, ऑप्शन सी पच्चीस प्रतिशत, ऑप्शन डी है तीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में सही आंसर है ऑप्शन ए, जो पोल्ट्री के अंडे होते हैं उनके अंदर जो प्रोटीन की मात्रा होती है वह बारह प्रतिशत होती है। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इस चैनल पर आपको जो टॉप क्वेश्चन सीरीज मिल रही है उसी के साथ साथ में चैनल पर आपको थ्योरी क्लासेज भी मिलती है, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी काफ़ी शानदार तरीके से कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो आप वीडियो ये वीडियो उन फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिए जो Rajasthan pashu prichar की तैयारी करें, ताकि वो भी अपनी तैयारी क्योंकि स्टडी चैनल के माध्यम से काफ़ी शानदार तरीके से कर सकें। तो स्टूडेंट, आशा करता हूँ आप अपनी तैयारी को काफ़ी सीरियस होकर कर रहे होंगे, जिससे आप अपने जो सरकारी नौकरी लगने का सपना है वो काफ़ी जल्दी साकार कर पाएँ। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, यदि दूध का सी एल आर अट्ठाईस है तो दूध का विशिष्ट गुरुत्वीय होगा। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए एक पॉइंट अट्ठाईस, ऑप्शन बी जीरो पॉइंट अट्ठाईस, ऑप्शन सी एक पॉइंट जीरो अट्ठाईस, ऑप्शन डी है एक पॉइंट जीरो दो पाँच पाँच। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में सही आंसर है ऑप्शन सी, यदि दूध का सी एल आर अट्ठाईस है तो दूध का विशिष्ट जो गुरुत्व होगा वह एक पॉइंट जीरो दो आठ होगा। साथ मैं आपको बता दूं जो दूध का विशिष्ट गुरुत्व होता है वह एक पॉइंट जीरो दो आठ से लेकर के एक पॉइंट जीरो तीन दो तक होता है और जो विशिष्ट गुरुत्व दूध का मापन किया जाता है वह हाइड्रोमीटर द्वारा ज्ञात किया जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो दूध का विशिष्ट गुरुत्व होता है इसका सूत्र होता है लैक्टोमीटर की रीडिंग जो होती है उसके अंदर भाग दिया जाता है एक हज़ार का और बाद में कर देते हैं प्लस वन। जैसे कि सी एल आर अट्ठाईस है तो अट्ठाईस ये तो लैक्टोमीटर की जो रीडिंग हो गई उसके अंदर भाग देंगे हम एक हज़ार का और एक हज़ार का भाग देने के बाद में हम उसमें प्लस करेंगे एक, तो हमारा जो आंसर रहेगा वो है रहेगा, जब हम भाग देंगे तो यहाँ पर है एक दो तीन जीरो, तो हम तीन अंक छोड़कर दशमलव लगाएंगे तो एक दो और जीरो उतारेंगे, यहाँ पर दशमलव लगाएंगे तो हमारा जो आंसर आया वो आया है ज़ीरो पॉइंट जीरो एट प्लस इसमें करना है वन, तो हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा एक पॉइंट जीरो टू एट। यह है जो सी एल आर जब दूध का 28 होता है तो उसका जो विशिष्ट गुरुत्व होता है, तो उसका सही आंसर है ऑप्शन सी। मैंने आपको सूत्र से भी बता दिया, आप इसको एक बार अच्छे से और समझ लीजिए ताकि आपको जब ऐसा क्वेश्चन आए तो उसको आपका गलत होने के चांसेस बहुत कम हो। जैसे सी एल आर अट्ठाईस है तो ये लैक्टोमीटर की रीडिंग होती है सी एल आर जो कि अट्ठाईस है, अट्ठाईस के अंदर हमें भाग देना है एक हज़ार का और प्लस करना है एक। तो स्टूडेंट आप ये मैथ में सीख सकते हैं भाग देने वगैरह, लेकिन मैं आपको यहाँ पर सीधा सिंपल तरीका बता देता हूँ। यहाँ पर तीन जीरो है तो भाग देने पर दो और एक जीरो लगाएंगे, तीन अंक लगा करके दशमलव लगा देंगे। तो हमारे पास में जो आया पॉइंट जीरो टू एट आया, उसके अंदर हमें करना है प्लस वन, तो प्लस वन करने के बाद में हमारे पास आया वन पॉइंट जीरो टू एट यानी कि एक पॉइंट जीरो दो आठ, जो कि हमारा सही आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। Rajasthan जहां सबसे ज़्यादा ऊन उत्पादन होता है, Rajasthan का वह क्षेत्र जहां पर सबसे ज़्यादा ऊन उत्पादन होता है जिसका देश के कुल ऊन उत्पादन का अंश है, यानी कि जिसका देश के कुल उत्पादन का कितना हिस्सा है। तो हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए पचास प्रतिशत, ऑप्शन बी तीस प्रतिशत, ऑप्शन सी सत्रह प्रतिशत, ऑप्शन डी ग्यारह प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में सही आंसर है ऑप्शन बी तीस प्रतिशत। जो Rajasthan में सबसे ज़्यादा ऊन उत्पादन होता है वह तीस प्रतिशत और उत्पादन होता है जिसका देश में कुल ऊन उत्पादन का कितना हिस्सा है, तीस प्रतिशत अंश है या भाग है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो भारत के अंदर ऊन उत्पादन में Rajasthan का जो योगदान रहा है वह तीस प्रतिशत रहा है, जो कि दो हज़ार बाईस के अंदर यह आंकड़े थे। और जो भारत का दूध उत्पादन में जो Rajasthan का योगदान रहा है वह नौ पॉइंट दो प्रतिशत है। और जो Rajasthan की अर्थव्यवस्था में पशुपालन का जो योगदान है वह चालीस प्रतिशत योगदान है। अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। कानपुर शहर चमड़े की निर्मित वस्तु से निर्यात में कितने प्रतिशत का योगदान करता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पंद्रह प्रतिशत, ऑप्शन बी बीस प्रतिशत, ऑप्शन सी पच्चीस प्रतिशत, ऑप्शन डी तीस प्रतिशत। फोर्टी थ्री क्वेश्चन में सही आंसर है ऑप्शन बी बीस प्रतिशत। जो कानपुर शहर है वह चमड़े निर्मित वस्तु के निर्यात में बीस प्रतिशत का योगदान देता है। साथ ही साथ जो यहाँ पर चमड़े की बनाई जाने वाली चीज़ें हैं उनका जो निर्यात होता है वह अमेरिकी और यूरोप देशों के अंदर निर्यात होता है।
अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, किस पशु का चमड़ा नरम, हल्का व लचीला होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भेड़, ऑप्शन बी ऊंट, ऑप्शन सी गाय, ऑप्शन डी है बकरी। क्वेश्चन नंबर 44 में सही आंसर है ऑप्शन डी, जो बकरी होती है उसका चमड़ा नरम, हल्का व लचीला होता है। साथ ही साथ जो भैंस होती है उसका जो चमड़ा होता है वह कठोर और मजबूत होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, अंतःत्वचा इंजेक्शन बकरी में लगाया जाता है। तो हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए गर्दन पर, ऑप्शन बी जांघ पर, ऑप्शन सी पुट्टे पर, ऑप्शन डी है योनि में। क्वेश्चन नंबर 45 में जो हमसे पूछा गया है कि जो अंतःत्वचा इंजेक्शन है वह बकरी के किस जगह पर लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 45 का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन बी जांघ पर। जो अंतःत्वचा इंजेक्शन बकरी में लगाया जाता है वह बकरी की जांघ पर लगाया जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो अंतःत्वचा इंजेक्शन होता है ये जो गाय और भैंस होती है उसके अंदर तो गर्दन पर लगाया जाता है, और जो बकरी और कुत्ता और जो भेड़ होती है उसके अंदर ये जांघ की त्वचा पर लगाया जाता है। स्टूडेंट, ये थे हमारे Rajasthan pashu prichar का जो पार्ट भी है पशुपालन विज्ञान, उसका जो हमारा टॉपिक था आज का पशु उत्पाद के टॉप 45 क्वेश्चंस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को अपने उन फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिए जो Rajasthan pashu prichar की तैयारी कर रहे हैं, ताकि वो भी क्विक स्टडी चैनल के माध्यम से अपनी तैयारी को काफ़ी शानदार तरीके से कर पाएँ। इस चैनल पर आपको जो टॉप क्वेश्चन सीरीज मिल रही है उसी के साथ साथ में आपको थ्योरी क्लासेज भी मिलती है, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी काफ़ी शानदार तरीके से कर पाएँ। स्टूडेंट, मैं उम्मीद करता हूँ आपकी जो तैयारी है वह काफ़ी सीरियस होकर आप तैयारी कर रहे हैं, ताकि आप जो अपनी सरकारी नौकरी लगने का सपना है वो काफ़ी जल्दी साकार कर पाएँ। अगर आप अपनी तैयारी में लापरवाही करेंगे तो आपके जो सरकारी नौकरी लगने का सपना है वह काफ़ी दूर हो सकता है आपसे। तो मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आप अपनी तैयारी काफ़ी सीरियस होकर कर रहे हैं। अगर आपको क्वेश्चंस या वीडियो के बारे में कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट के माध्यम से मुझसे पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको किसी भी क्वेश्चंस का आंसर आता है तो आप कमेंट में उनका जवाब भी दे सकते हैं। तो स्टूडेंट, वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।